स्वागतम यह फिल्म आपको डिमेंशिया के बारे में अधिक जान करेदेगी इन में आपको कुछ ऐसे व्यवाहरिक सुझाव देंगे जिससे इस बिमारी से पीडिक लोग कैसे अच्छे तरह के से जीवन व्यतीत कर सकते हैं जैसे यह हैं इर्फान जिनकी आयू स्थिति पर है और उनकी पतने का नाम फातिमा है जिनकी आयू 69 वर्ष है यह फिल्म दर्शाती है कि डिमेंशिया क्या है और यह लोगों पर कैसे असर कर सकता है डिमेंशिया क्या है? डिमेंशिया एक ऐसा शब्द है जिसका इस्तेमाल विभिन मानसिक स्थितियों को दर्शाने के लिए किया जाता है जो इस बिमारी के वज़ा से प्रभावित होता है ये बिमारे इंसानों को अलग-लग तरहां से प्रभावित करती है इसके सामानने संकेत है Memory Loss, बोलने में कठिनाई और भटक जाना इसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेगे डिमेंशिया कई प्रकार का होता है अलजाइमर सबसे आम बिमारी है उसके बाद Vascular dementia आता है इन बिमारियों के बारे में अधिक जानकारे के लिए आप अपने डॉक्टर, जीपी, नर्सें और अपने स्थानिय अल्जाइमर सोसाइटी से संपर्ख कर सकते हैं आप अल्जाइमर सोसाइटी दफ्तर में जा सकते हैं या आप अपने घर पर बुला कर पूछ सकते हैं ये जानना जरूरी है कि डिमेंशिया बुढ़ापे की साधारन निशानी नहीं है जैसे कि बहुत से लोग यही समझते हैं ये एक भिमारी है जो कि मानसिक असंतुलन की वजह से होती है डिमेंशिया किसी को भी हो सकता है ये दुनिया भर में किसी भी जातियों के पुरुष या महिलाओं को हो सकता है जैसे उदाहरन के लिए बिटन में आठ लाग से अधिक लोग और भारत में लगभग 3.7 करोड डिमेंशिया के साथ जी रहे हैं फिल हाल वेग्यानिकों को ठीक तरह से इस बात का पता नहीं चला है कि डिमेंशिया क्यों कुछ लोगों को होता है और कुछ को नहीं ये तो सभी जानते ही हैं कि आयू बढ़ने से जीन्ज, स्वास्त है और हमारे जीने का अंदाज सभी इसमें भूमिका निभाते हैं ऐसा माना जाता है कि कुछ बिमारियां जैसे कि हाई ब्लड प्रेशर और डियाबिटीज इस बिमारी को बढ़ाने का कारण बन सकती हैं वेस्कुलर नाड़ी डिमेंशिया, स्ट्रोक या कई छोटे-छोटे स्ट्रोक्स के कारण भी हो सकता है यह दिमाग को जाने वरे खून की गति को रोक सकती है या इस से दिमाग के खून वाली छोटी नाड़ियां पहट सकती है ये दोनों ही दिमाग की कोशिक़ों सेल्स को नुखसान पहुंचा सकती है डिमेंशिया एक बहुत तेजी से बढ़ने वाली बिमारी है जिसका मतलब है कि ये समय के साथ बढ़ती जाती है अलाकि बहुत सारे लोग जो कि डिमेंशिया के होने के बावजूद भरपूर जीवन व्यतीत कर रहे हैं यहां कुछ उदाहरन दिये गए हैं कि डिमेंशिया लोगों को कैसे असर करता है याद़ाशत का खोना डिमेंशिया हमारे दिमाग के उस हिस्से पर असर करता है जहां हमारी याद़ाश रहती है हमारी याद़ाश दो हिस्से में रहती है एक अलमारी के दो भागों की तरह एक भाग में वास्तविक तथ्यात्मक याद़ाश्ट जिसमें सारी जानकारी है दूसरी भाग में हमारी भावनाओं और भावनात मक आधारेती यादे हैं हर तजर्बा इन दोनों तरहां की याददाश से जुड़ा है जब किसी को डिमेंशिया होता है तो सबसे पहले वास्तवे की यादों पर असर पड़ता है और उस इनसान को ऐसा महसूस होता है जैसे उसका दिमाग डोलने लगा है अगर दिमाग को बहुत नुखसान ना पहुँचा हो तो जानकरी रहेगी पर नाम, तारेख या ज़रूरी दिन याद करने में देर लग सकती है अक्सर हाल ही की यादें, तो आपने देखा होगा कि हाल ही की याददाश्ट होने की वज़ह से वो इनसान पुरानी यादों में चला गया और वो अपने आपको पहले से जवान महसूस करता है भावुग यादें, यह हैं दिमाग के दाहिनी तरफ का हिस्से जो ज़्यादा दिर तक ठीक रहता है ऐसे लोग भावुग यादों के सहरे से दुनिया का अनुभव करते हैं जैसे कि हो सकता है कि डिमेंशिया वाले व्यक्ति को किसी का नाम न याद हो लेकिन वो यह जरूर जानते हैं कि वो उन्हें खुश या सुरक्षित महसूस कराते हैं स्मृती कठिनाईया प्रतिक व्यक्ति के साथ अलग अलग तरह से बदलते हैं यहां पर कुछ आम समस्या शामिल हैं किसी का नाम न याद रखना घर में चीजें रख कर भूल जाना जानने वाली जगाओं के अंदर और बाहर जाने वाले रास्तों को भूल जाना जैसे जैसे डिमेंशिया बढ़ता है तो लोगों को बारम बार याद दिलाना पड़ता है जैसे खाने के लिए मदद, सनान, कपड़े और शोचाले का उपयोग करने के लिए मदद करनी पड़ती है उनकी स्मृती में गिरावट की वज़ा से बितेजी से भुलक कर कभी कभी एक ही सवाल या वाक्य को बारम बार दोहरा सकते हैं यहें भी हो सकता है कि वे लोगों को पहचान करने के लिए असफल हों और दूसरों के साथ घबरा जाएं डिमेंशिया अकसर दिमाग के उन हिस्सों को नुखसान करता है जहां वो बातचीत करने का जब्मेदार होता है इसलिए लोगों को हर रोज की वस्तू के सही शब्द कहने के लिए मुश्किल आने लगती है ये लोग भीतर से कैसे महसूस करते हैं, ये क्या करना चाहते हैं, इनको कैसा लग रहा है, इनको यह बताने में कठिनाई होती है अन्य समस्याओं में बातचीत करते समय उसमें शामिल रहकर उसे जारी रखना या किसी एक टीवी के कारिकरम से लेकर उस पर बातचीत करना वे एक ही बात्चीत के दोरान, खुद को कई बार दोहराने लगते हैं, या कोई और बात करने लगते हैं, जहां तक कि क्या कहा था, वो भी भूल जाते हैं जब डिमेंशिया अंतिब पड़ाव पर हो, तो कोई पूरी तरह से बात करना भी बंद कर सकता है डिमेंशिया रोजाना के कामों पर कैसे ध्यान दे इस सोच पर असर करता है इन कठनाईयों के कारण, यह लोग सही धंक से सोच नहीं सकते और उनको रोजाना के काम जैसे की पढ़ने और लिखने, खाना पकाने या यहां तक की एक कप चाई बनाने में भी मुश्किल होती है यह आम बात है कि यह लोग समय, किथी या मौसम के बारे में सोच कर उलज़न में पढ़ जाते हैं डिमेंशिया की प्रगती बढ़ने से यह लोग रोजाना जाने वाली जगाओं को भी पहचानना बंद कर सकते हैं उदाहरण के लिए हो सकता है कि यह लोग सुपरमार्केट, उनके बेटे का घर या पूजा के अपने स्थान को अखसर चले जाते थे नेकिन अब वह वापस नहीं आ सकते उन जगाओं को पहचानने सकते जिनसे वो पहले परिचित थे इस प्रकार के लक्षन किसी को शर्मिंदा होने का कारण हो सकते हैं और वो लोग घर से बाहर ना जाना पसंद करने लग जाते हैं डिमेंशिया लोगों को असमानने रूप से चिन्तित या उत्तिजित कर सकता है मनोदशा परिवर्तन आम है क्योंकि मस्तिष्क का वो भाग जिसमें भावनाएं हैं वो हिस्सा रोग से प्रभावित है गलत वहमी का होना कि क्या देखा और क्या सुना है डिमेंशिया वाले व्यक्ति और उनके आजपास के लोग दोनों के लिए बहुत परिशानी का कारण बन सकते हैं मस्तिष्क के विशिष्ट भागों को नुखसान कठनाईयों का कारण बन सकता है उदाहरन के लिए सीडियों या सरक पार करते समय कारों की दूरी का अनुमान लगाने में मुश्किल आना या वे पैटन या च्छाया का घलत अर्थ हो सकता है डिमेंशिया वाले लोगों के साथ घलती हो सकती है कि वो सामने वाले दर्वाजे पर पड़ी एक चटाई को जमीन में बड़ा छेद समझ कर इसके उपर से कदम लेने की कोशिश करते हैं या कदम लेने के लिए संकोश करेंगे या यहां तक की चलने के लिए भी मना कर सकते हैं। ये सबसे आम लक्षन है, लेकिन हर कोई अपने तरहें से डिमेंशिया का अनुभव करता है।